Guys, welcome back to my channel INDIAN HULK BADAL UPRETI. आज मैं आपसे एक इंसिडेंट शेयर करने वाला हूँ गाइस, और कुछ बातें आपको बताने वाला हूँ कि बॉडी बनाने के चक्कर में बच्चे कहाँ तक अपने आप को जो है कहाँ तक कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं। मैं एक इंसिडेंट बताने वाला हूँ कि एक बच्चे ने मुझे बताया था, मुझे मैसेज किया, वो ऐसे तो मुझे बहुत सारे मैसेज आते हैं, किसी का किडनी का इशू होना, किसी का लीवर का इशू होना, किसी का कुछ प्रॉब्लम, मतलब डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर उनको ठीक नहीं कर पाते। तो ऐसे बहुत सारे केसेस मेरे पास आए हैं। इवन मेरे पास लीवर से रिलेटेड काफ़ी केसेस आते रहते हैं और मैं कईयों के लीवर ठीक भी कर चुका हूँ जिनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो मेरे पे एक ऐसा ही एक केस आया है, स्टेरॉयड का इंजेक्शन उसने लिया था, विंसरॉल स्टेना जिसको बोलते हैं, और उसका जो बम्प जहाँ पे लगा था उसकी हालत देखने लायक थी। तो मैं बताने वाला हूँ उसने ऐसा क्या किया था और क्यों हुआ ऐसा, उसके बारे में आपको बताऊंगा, और आप ऐसी गलती ना करो उसके बारे में आपको बताऊंगा, और किस तरीके से क्या चीज़ यूज़ की जाती है थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा आपको। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आपने इसको सबसे पहले सब्सक्राइब करना है, इस पर एक लाइक बटन है, bell icon, उसको सेट कर दीजिए सो that जो भी मेरे लेटेस्ट वीडियो होगी आप तक पहुंच जाएगी। तो गाइस, जैसा कि मैंने थंबनेल में डाला हुआ है, आप इस फोटो को देख सकते हो, ये उसी बच्चे का बम्प है, ये उसी लड़के का बम है जिसकी हालत के बारे में मैं डिस्कस कर रहा हूँ आपसे। लड़के क्या करते हैं, अब मैं किसी ट्रेनर को इसमें नहीं बोलना चाहता हूँ, मैं ट्रेनर को भी गलत नहीं बोलूँगा, मैं किसी बच्चे को भी गलत नहीं बोलूँगा, हर किसी को बॉडी बनानी है, लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम आज की डेट में जो है, किसी के पास भी टाइम नहीं है। मेरे पास बहुत सारी online की क्वेरीज आती हैं, उस पर सबका एक ही प्रॉब्लम होता है। प्रॉब्लम उन, उनका क्या है भैया कि उनको एक महीने में ओलंपिया बनना है, एक महीने में उनको सब कुछ करना है, दो महीने एक महीने के अंदर उनको जो है पूरा तैयार होना है। दो क्वेश्चन मुझे सबसे ज़्यादा आते हैं मेरी online training में कि आप सर कितने दिन में तैयार कर दोगे, कितने दिन में तैयार हो जाऊंगा, दिन, महीने नहीं, साल नहीं, कितने दिन में तैयार कर दूंगा। दूसरा क्वेश्चन मुझे सबसे ज़्यादा आता है कि खर्चा कितना होगा। ऑफकोर्स जब भी हम किसी इंडस्ट्री को ज्वाइन करते हैं तो हमें खर्चा सबसे पहले अपना बजट देखना होता है कि कितना बजट हमारा लगेगा। तो दोनों का आंसर मैं यहाँ पर दे रहा हूँ। एक बात, पहली बात जो है ना, इसके बारे में भी मैंने वीडियो डाली है, अगर आप मेरी पुरानी वीडियो उठा के देखोगे कि एक बॉडी बिल्डर का कितना खर्चा होता है मंथ का, तो आपको यहाँ से आइडिया हो जाएगा। पहली बात, खर्चा कुछ भी नहीं इसमें, ऐसा है कि बॉडी बिल्डिंग एक ऐसा गेम है कि खर्चा आप कितना भी खर्चा करो इसमें ये कम है, सबसे महंगा स्पोर्ट्स है। दूसरा, कितने दिन में तैयार हो जाऊंगा, आप छोड़ दो। अगर आपको बॉडी बिल्डिंग करनी है या आपकी बॉडी में मसल्स मास पुट ऑन करना है, अगर आपको बॉडी बनानी है, आप मत करो बॉडी बिल्डिंग। मेरे पे बहुत सारे बंदे ऐसे कहते हैं कि सर मुझे बॉडी बिल्डिंग नहीं करनी, मुझे स्टेज पे पार्टिसिपेट नहीं करना है, मुझे परफॉर्म नहीं करना है।
बट मेरे को बॉडी बनानी है नेचुरली। भाई मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि आपको अगर बॉडी भी बनानी है तो उसके लिए भी आपको वही चीज़ें फॉलो करनी पड़ेंगी जो एक बॉडी बिल्डर फॉलो करता है। अब ऐसा नहीं है कि आप बॉडी बिल्डर स्पेशल कुछ है या फिर जो पार्टिसिपेट करता है वो स्पेशल कुछ करता है, या आप, आपके लिए कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट होगा बॉडी बनाने के लिए, नहीं, आपको भी वही करना है जो बॉडी बिल्डर करता है। अब आपको बहुत सारी चीज़ों को फॉलो करना पड़ता है, डाइट को फॉलो करना पड़ता है, आपके वर्कआउट, आपका वर्कआउट प्रॉपर तरीके से होना चाहिए, करेक्ट मूवमेंट होनी चाहिए आपकी, प्लस आपका डाइट परफेक्ट होना चाहिए। 24 घंटे का गेम है, प्लस आपको सप्लीमेंट, आपका न्यूट्रिशंस आपका ओरिजिनल होना चाहिए, आप प्रॉपर तरीके से लो। सबसे बड़ी बात आती है आपके जो स्टैग हम चलाते हैं, जो साइकिल हम चलाते हैं, वो साइकिल जो सॉल्ट हम यूज़ करते हैं वो सॉल्ट आपके सही होने चाहिए। अब मुझे इतने सारे क्लाइंट मेरे हैं जो कि जिनको कि कई मतलब कई चीज़ें मैं प्रोवाइड भी कर देता हूँ। उसका रीज़न ये है कि उनको मार्केट में वो चीज़ अवेलेबल नहीं रहती है या फिर उनके पास वो ओरिजिनल सामान उनको नहीं मिलता है। उसका रीज़न है, अब कई बच्चे हैं जैसे बेचारे वो सोच लेते हैं कि नहीं यार क्या साइकिल पे, साइकिल का पैसा भी पे करूँगा, training का पैसा भी पे करूँगा, वो किसी से पूछ के वो चला लेते हैं। अब किसी को थोड़ा बहुत पता है, उसने उसको बता दिया, वो चाहे वो ट्रेनर भी नहीं है, उसकी बॉडी थोड़ा सा ठीक ठाक हो गई या उसको सही लगा तो उसने दूसरे को भी बता दिया। अब उसने मार्केट से परचेज़ कर लिया, कहीं से जो है मेडिकल स्टोर से परचेज़ कर लिया, कहीं बाहर से परचेज़ कर लिया, वो चालू कर देता है। लेकिन उसको ये पता नहीं है कि इस सॉल्ट से क्या नुकसान होगा, इस सॉल्ट के क्या साइड इफ़ेक्ट होंगे, उसको कुछ नहीं पता। उसको सिर्फ अपनी बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन करनी है। मुझे अभी मतलब रोज़ के मेरे को क्वेश्चन आते रहते हैं कि सर मुझे फ़ोटो शूट करना है, मेरे को बॉडी थोड़ा सा शेडेड करनी है, आप मुझे बताओ क्या क्या सॉल्ट चला है। मेरे लिए इतनी बड़ी दुविधा हो जाती है, मैं सही बताऊं गाइस, कई कई बार तो मेरे को ऐसा लगता है कि मैंने शायद बहुत बड़ा गुनाह कर दिया इतनी सारी वीडियो डाल के स्टेरॉइड के ऊपर। शायद मैंने इसलिए वीडियो डाली थी कि आप लोगों को नॉलेज मिले कि क्या चीज़ है, इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं, इससे फ़ायदे क्या होते हैं, इससे नुकसान क्या है, किस तरीके से इसको यूज़ करना है। बट अब मुझे एहसास हो रहा है कि शायद मैंने गलती करी, क्योंकि मुझे लोगों को पता है कि इसको नॉलेज है स्टेरॉइड्स वगैरह के बारे में, तो लोग मुझे ही पूछ लेते हैं कि सर क्या चलाना है। अब मैं उसका आंसर नहीं देता हूँ। जब मैं आंसर नहीं देता हूँ तो उनको ये लगता है, वो फिर इमोशनली मैसेज आने स्टार्ट हो जाते हैं कि कोई नहीं सर, हमारा कोई नहीं है, हम गरीब हैं, हमारा कोई नहीं है, आप हमें बताते नहीं हो, कोई दिक्कत नहीं है सर। फिर वो हम हमें अनफॉलो भी कर देगा। फिर कई तो बंदे ऐसे होते हैं, रिएक्शन उनका इतना ख़तरनाक होता है कि वो गाली गलौज पर उतर जाते हैं, कहीं वीडियो में कमेंट कर देते हैं, ऐसे ऐसे बातें करते हैं। तो भाई ये आपकी भलाई के लिए मैं नहीं बता रहा हूँ, इसमें ऐसा नहीं है कि मेरी कोई भलाई है, मैं अपने मतलब के लिए नहीं बताना, ऐसा नहीं है। ये चीज़ें विदाउट गाइडेंस के आप नहीं चला सकते। कभी भी डॉक्टर आपको, आप बगैर डॉक्टर से पूछे हुए दवाई कभी लेते हो मेडिकल स्टोर से?
इक्का दुक्का पैरासीटामोल ये सब चीज़ें ले लेते हो जो आपको पता है, बट कभी भी ऐसा होता है कि आपकी कोई बॉडी के अंदर कोई डिजीज़ है और बगैर डॉक्टर से पूछे हुए आप कोई दवाई चलाते हो, तो ये भी एक मेडिसिन है, ये भी एक दवाई है। डॉक्टर इसको उन लोगों को देते हैं जो मेडिकल कंडीशन में या फिर ऑपरेशन में या सर्जरी में जिनका मसल्स लॉस की प्रॉब्लम हो जाती है, उनको डॉक्टर ये चीज़ें देते हैं। अब दूसरी बात, इस लड़के के साथ प्रॉब्लम क्या हुई, इसने क्या करा, किसी ने इसको बोला कि ये सॉल्ट चला लो, इसने बाहर से स्टेना लिया और स्टेना इंजेक्शन लेने के बाद इसने अपने बम पे जो है लगा दिया। अब इसको पता नहीं था कि लगाना कैसे है। गाइस सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि जब भी कोई अगर किसी चीज़ के बारे में आपको नॉलेज नहीं है तो आप उसको पहले पता करो। जब मैं इस इंडस्ट्री को स्टार्ट किया था तो मुझे भी इंजेक्शन लगाना नहीं आता था, मुझे भी नहीं पता था कि किस तरीके से लगाया जाता है, मेरे को भी नहीं मालूम था कि करेक्ट मूवमेंट क्या होती है या फिर करेक्ट कौन सी, कौन से पार्ट में जो है ये लगाया जाता है, कौन सा सॉल्ट कहाँ पर लगाया जाता है, मुझे भी नहीं पता था। बट फिर मुझे पता हुआ। अब मैं आपको बता रहा हूँ साइड इफेक्ट। विंसरॉल स्टेना जो है स्पेशल आपके बम पे जो है नहीं जाता है, 80% केसेस में जाता है, ऐसा नहीं स्टार्टिंग में चला जाएगा, लेकिन बाद बाद में दिक्कत करता है क्योंकि पाउडर फॉर्म होता है। अब पाउडर फॉर्म आप ज़बरदस्ती डालोगे तो बम पे नहीं जाता है, उसको शोल्डर पे इंजेक्ट किया जाता है, पहला। दूसरी बात, जब आप कभी भी इंजेक्शन लगाते हो तो डॉक्टर से आप पूछो कि किस तरीके से लगाना, पहले सीखो उसको। डॉक्टर मार्केट में जाओगे डॉक्टर कभी नहीं लगाएगा, मेरे को ये भी पता है। आप किसी बंगाली डॉक्टर के पास जा सकते हो, वो लगा देते हैं, क्योंकि डॉक-, बंगाली डॉक्टर अक्सर ड्रग्स वगैरह यूज़ करवाते हैं अपने क्लाइंट्स को, बताते नहीं लेकिन देते हैं वो, मुझे पता है। तो हालांकि बाकी डॉक्टर भी देते हैं, वो ऐसी चीज़ें नहीं देते हैं जो आपको ज़रूरत नहीं है उनको, उनके हिसाब से बॉडी बिल्डिंग में ये सब चीज़ें बेकार हैं, उनके हिसाब से, वो पढ़े लिखे हैं तो उनके हिसाब से बेकार है। बट अगर आपको परफॉर्म करना है स्टेज पे तो सारी चीज़ें यूज़ करनी पड़ती है। इवन हम क्या ओलंपिया लेवल के यूज़ करते हैं, जो इतने बड़े बड़े एथलीट हैं सारे यूज़ करते हैं, सभी यूज़ करते हैं उसको, बट चोरी छिपे सारे एथलीट परफॉर्म करने के लिए ये सब चीज़ें यूज़ करते हैं। अब मैं आपको बता रहा था कि इंजेक्शन जब भी लगता है 90 डिग्री पर पूरा लगेगा। प्लस अब हर स्टेरॉयड अलग-अलग होता है, मैं आपको बता रहा हूँ। जो ऐसी साइकिल्स होती हैं, कटिंग साइकिल या फिर लीन मसल्स गेन साइकिल, उसका इंजेक्शन डायरेक्ट आपका 90 डिग्री पर जाता है। 90 डिग्री पर जाने के बाद उसका हल्का सा उसको बाहर खींचना होता है, एयर उसकी देखनी होती है, अगर उसमें एयर आया तो उसको ठोक दो, अगर एयर नहीं है तो फिर उसको अगर ब्लड आ रहा तो इमीडिएटली उसको निकाल के दूसरी जगह डालो। अगर उसमें आपके वेंग्स में लग गया या कहीं गलत जगह लग गया तो आपको मिनट से पहले पैरालिसिस होगा, 100% गारंटी है। और अगर आपने उसको गलत तरीके से ज़बरदस्ती ठोक दिया तो उसका हाल ऐसा हो जाएगा जैसे आप थंबनेल में देख रहे हो। इस लड़के का एक साल पूरा बर्बाद हुआ, बेड पे लेटा रहा, उल्टा सीधा नहीं हो पाता था, मतलब इतना हाल इसका पूरा फाड़ा हुआ है इसका बुरी तरह इससे जब इंजेक्शन लगा तो इंजेक्शन लगाने के बाद अंदर क्या हुआ, वो गांठ बन गई, गलत जगह पे लगाया, गांठ बन गई। अब अगर कहीं पर आपने जैसे टेस्टा होता है या फिर विंसरॉल होता है, ये चीज़ें क्या होता है, गांठ बना देते हैं। अब गांठ के ऊपर अगर आपने ज़बरदस्ती फिर से ठोक दिया तो भी आपको दिक्कत होगी, फिर से गांठ बनेगी और इतनी खतरनाक गांठ बनेगी कि आपको ऑपरेशन करना पड़ सकता है उसका। ऑपरेशन का हाल ये है। तो इसकी हालत देखो तो मतलब मुझे, मुझसे देखा नहीं जा रहा, ये रियल पिक्चर है, मैं आपको रियल पिक्चर दिखा रहा हूँ। ये मैं आपको इस स्क्रीन पे भी डाल रहा हूँ, इस स्क्रीन पे देखो इस पिक्चर को, मतलब इतनी हालत इसकी ख़राब है इस बच्चे की कि एक साल से ऊपर हो गया इस बेचारे को, इसने तब से ये डर रहा है बहुत ज़्यादा। उसका रीज़न एक और होता है कि नकली सामान मार्केट में लोग अपने फ़ायदे के लिए इतना गंदा सामान या नकली सामान भी निकाल देते हैं कि उनको ये नहीं पता होता कि कोई मरे जिए, उनको उससे कोई मतलब नहीं है, बट उनको अपना पैसा बचाना है, उनको अपना पैसा कमाना है। मार्केट में नकली सप्लीमेंट, नकली सामान अक्सर बिकता है। गाइस, आपने पहचानना है, मैंने पहले भी इस पर वीडियो डाली है कि नकली सामान को कैसे पहचानोगे, नकली सप्लीमेंट को कैसे पहचानोगे, आपने उस वीडियो को देखना है और आपने कभी भी ऐसी कोई काम नहीं करना है जो इस बच्चे के साथ हुआ है। मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि आपको बॉडी बनानी है, एक तरीके से चलाओ। मेरे को इतना टाइम हो गया करते हुए, मेरा आज भी ट्रेनर है, मैं बगैर ट्रेनर से पूछे हुए कुछ काम नहीं करता, हालांकि मुझे पता है लेकिन फिर भी मैं ट्रेनर से पूछता हूँ। तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि विदाउट ट्रेनर के जल्दीबाजी के चक्कर में ऐसा मत किया करो। जितना आप पैसा यहाँ बचाने की सोच रहे हो दो चार हज़ार रुपये, उससे लाखों रुपए आपके डॉक्टर के पास चले जाएंगे। तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसे काम कोई भी नहीं करने और तरीके से जो है बॉडी बिल्डिंग या फिर कुछ भी अगर आपको बॉडी बनानी है तो तरीके से बनाओ, दो चार हज़ार में कुछ नहीं होता। आप पैसा पे कर रहे हो, आपको नॉलेज मिलेगा, आपका सप्लीमेंट जो गलत चला रहे हो वो मिलेगा, अब वो बचेगा, आपका वो पैसा बचेगा, प्लस आपकी बॉडी शेप रहेगी अगर नॉलेजेबल बंदे से आप training ले रहे हो तो। तो मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, विदाउट इसके आपने नहीं करना है। किसी चीज़ के बारे में नॉलेज नहीं है तो उस चीज़ को यूज़ नहीं करना है। I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो इसमें ढेर सारे अपने कमेंट करने हैं, आपके जो इंसिडेंट आपके साथ हुए हैं वो मेरे साथ शेयर करने हैं, प्लस इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है सो that कोई भी बच्चा ऐसा गलत काम ना करे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जाने से पहले इसको सब्सक्राइब करना है, इसमें एक लाइक बटन है, बेल आइकन है, उसको सेट कर दीजिए सो that जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियो होगी आप तक पहुंच जाएगी। Thank you guys, thanks for watching my video.